नमस्कार दोस्तों मेरा नम समीर है और आप देख रहे है मेरा चैनल समीर होम टेग दोस्तों आज हम जानेगे कि वाटसक के माध्यम से अपनी लोकेशन सामने वाले की फोन में कैसे भेजी जाती है तो उसनों कई बार क्या होता है कि मालीजे हम किसी नई लोकेशन पर है या किसी अंजान लोकेशन पर है जहां की information हमारे घर वालों को हमारे family friends को नहीं है और हम चाहते हैं कि उन्हें हमारी location मालूम हो हम किस जगे पर काम कर रहे है या मालीजे हम किस जगे पर रहते हैं किसी दूसरे शेहर में है तो उसके ये feature बहुत useful हो सकता है दोस्तों कई बार क्या होता है कि मालीजे हमें किसी ऐसी जगे जाना हो जिसकी जानकारी हमको पहले से नहीं है तो यदि सामने वाला भी हमको अपनी location भेज दे तो उसको map पर follow करते हुए वहाँ तक पहुचना बहुत easy हो जाता है तो दोस्तों चली देखते हैं ये feature कैसे काम करता है अब मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने mobile की screen पर दोस्तों इस feature का use करने के लिए हमको सबसे पहले whatsapp में जाना होगा whatsapp में जाने के बाद हम जिस भी व्यक्ती को अपनी location भेजना चाहते हैं हमको उसको touch करना होगा इसके बाद हमें नीचे attachment वाले option पर touch करना होगा जो एक clip जैसी बनी रहती है यहाँ पर touch करने के बाद हमें इस वाले option location पर touch करना होगा location पर touch करने के बाद यह आप से बोलेगा कि आपका GPS disabled है जब हम ok करेंगे तो ऐसा location वाला option को लेगा और हमें location को on करना पड़ेगा देखिए location on हो गई है आप इसको back कर लीजे यह हमारी location को ले रहा है इसके थोड़ा सा phone अटक रहा है जो blue dot है यह हम है और इसके बाद यहाँ पर दो option है share live location और send your current location हम send your current location को select करेंगे और यह हमने location भेज दी है सामने वाले को ठीक है इससे सामने वाले को मालूम चल जाएगा कि हम इस location पर रहते हैं या काम करते हैं या इस जगे पर अभी है अब दोस्तों मान लीजे आप live location शेर करना चाहते हैं उसके लिए आपको वापिस pin पर touch करके location को select करना होगा और share live location पर touch करना होगा यहाँ पर whatsapp आपसे पूछ रहा है कि आप इस जगे पर कितनी दिर रहेंगे पंद्रा मिनिट एक घंटा आठ घंटा मान लीजे हम यहाँ पर एक घंटा रुकेंगे और इसके बाद भेज दीजे देखिए यहाँ पर दिखा रहा है second option stop sharing लिखा हुए इस पर यह एक घंटे तक इस जगे को share करता रहेगा कि मैं इस location पर एक घंटे तक रहूँगा उसके बाद आप चाहे तो जो यह location की sharing है इसको stop कर सकते हैं stop sharing दबाके अब हम दूसरे phone में जाके देखते हैं कि हमें वहाँ पर क्या करना होगा यह हम दूसरे mobile की screen पर आ गए हैं यहाँ पर हमें अपनी भेजी हुई location को access करने के लिए whatsapp पर जाना होगा यह whatsapp open हो गया यहाँ पर हम सबसे पहले वाली option को select करेंगे यह देखिए मैंने दो message भेजे थे first वाली option को हम touch करेंगे यह देखिए यह हमारी location यहाँ पर दिखा रहा है इस location तक पहुँचने के लिए हमको start button को दबाना होगा start button को हम दबा देंगे ठीक है दोस्तों इस तरह से हम इस location तक पहुँच सकते हैं दोस्तों live location देखने के लिए हमको नीचे वाले option को touch करना होगा देखिए इसमें सामने वाले व्यक्टी की location आपको अपने फोन में दिख रही है और यदि आप अपनी location उन तक भीजना चाहें तो आपको इस जगे पर touch करना होगा जहां पर लिखा हुआ है tap to share your live location जब आप इस जगे पर touch करेंगे तो आपकी location भी सामने वाले को दिखने लग जाएगी इस तरह से आप ले जाना कि WhatsApp और location फीचर का यूज़ कैसे करते है उम्मीद करते हूं ये वीडियो आपको पसंद आया हो ये वीडियो पसंद आया हो ये से लाइक करेगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करेगा थेंक्यू सो मच